आज के इस लोक आरपन कार्कम में सबसे पहले वीर्ता और प्राक्रम किस पावन माटी गुंदेल खन की धर्ती पर विश्व के सारवदिक लोग प्रिय नेता हम सब के अगुवा सम्रिद्ध और ससक्त भारत के सिल्पिकार देश के सश्वी प्रधान मंत्री परामादर्णी स्री नरेंद्र मोदी जी का 25 करोड उत्तर प्रदेश वासियों के ओर से आरदिक स्वागत और अविनन्दन करता हूँ उत्तर प्रदेश को सरवत्तम प्रदेश बनाने के संकल को लेकर 25 करोड प्रदेश वासियों की सेवा सुरच्छा सुसासन के लिए निरंतर कारे कर रहे कारे करने वाले प्रदेश के कर्व योगी मुख मंतरी योगी आदितनाज जी माननी उप मुख मंतरी दोय सिरी केसो प्रसाद मौरे जी सिरी बिर्जेश पाठेक जी कुंदेल खंची माटी के लाल यसस्वी प्रदेश अध्यच एबं उत्तर प्रदेश सरकार में वरिश्ट केविनेट मंतरी सिरी सुतंद देव सिंग़ी केर सरकार में माननी राजमंतरी सिरी बानु प्रताबर्मा जी राज मंत्री हमारे सहयोगी सैनी जी राज मंत्री गंग सम्मानि सांसर गंग लोग प्रिय विधायक गंग सभी अधिकारी गंग पत्रकार बंदू इस मंडल में इस पंडाल में मौझूद विसाल जन्समूं का मैं अपनी और से अपनी सरकार की और से और सरकार के मुख्या योगियादित तनाजी की और से हार्दिक स्वागत और अभिननन करता हूँ हम सबका परमसो भागे है कि आज हम उस कालखंड में आज हम उस कालखंड के साची है जहां इस देश की बागदूर एक परमतबस्षी प्रधान मंत्री आदर्णी नरेंद्र मोधी जी के हातों में सुरस्षित है हिंदुस्तान को चाहने वाला हर्वेक्टी हिंदुस्तान को प्यार करने वाला हर्वेक्टी हिंदुस्तान की तरक्की चाहने वाला हर्वेक्टी हिंदुस्तान को विस्ट गुरू बनते देखते हुए देखने की चाहत रखने वाला प्रतेख हिंदुस्तानी जिने देश क भाग विधाता के रूप में देखता है और महसूस करता है ऐसे परमादर्नी प्रधान मंक्री जी के करकमलों से बुंदेल खंड एक्स्प्रस्वे की बवमूल सवगात उत्तर प्रदेश को मिलने जा रही है बुंदेल खंड बुंदेल खंड की अत्यासिक एवं सांस्कृत व कि सरकारे के इन सरकार से बुंदेल खंड के नाम पे बड़े बड़े पैकेश की मांग करती थी और जम करके लूट खरोष करती थी जहां एक और पिछ्छी सरकारों ने लागत बढ़ाने की नियत से जान बूच के विकास की परियोजनाओं को सालों साल तक लटकाई जाती वहीं दूसरी और हमने बुंदेल खंडिक्स को निर्धारिक समय सीमा से करीब आठ महीं ने पहले पूरा कर लिया है और ग्यारा सो बत्तिस करोड रुपए बचाने का काम किया है मानि प्रधान मंत्री जी आपके आइडिया आफ इंडिया एक भारत सेज़ भाषब के विजन से पेरित होकर मानि मुख मंत्री जी के नित्मित में हमारी सरकार ने मिशन मोड में उत्तर प्रदेश के समकर विकास के लिए संकल पित है हमें आपको बताते हुए गर्व का अन्वो हो रहा है कि आज आपके करकमलों से इस एक्स्प्रस्वे को लो कर्पित होने के बाद भारत के कुल एक्स्प्रस्वे का 37.7% उत्तर प्रदेश का हिस्सा हो जाएगा बंदेल खंड एक्स्प्रस्वे इस शेत्र के लिए बरदान साबित होगा पूरे बंदेल खंड शेत्र में उधोग निवेस वैपार को बढ़ावा मिलेगा युवाओं को बड़े पैमाने पर रोजगार के नए उसर मिलेंगे मानी प्रधान मंत्र जी आपके रिफार्म प्रफार्म के मंत्र पर चलते हुए नए भारत का नया उत्तर प्रदेश वन ट्रिलियन डॉलर की एकरोमी बनाने के लिए बनाने के निशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है अब उत्तर प्रदेश की पहचान जातीवाद, परिवारवाद, माफियवाद से नहीं बलकि एक्सप्रेस प्रदेश से होती है आज के इस आउसर पर मैं यूपीडा के CEO आउनी सवस्ती जी को और उनकी पूरी टीम को बदाई देता हूँ जिन्होंने तैस समय से पहले इस इस प्रियोजनाओं के लिए एक मिसाल कायम की है मैं अपनी बात को और आगे न बढ़ाते हुए इस पंडाल में आगे से लेकर पीछे तक जो खचा खच बरा हुआ पंडाल है विसाल जन्मानस की होर से मानि प्रधान मंत्री जी के लिए चार पंक्रिया कह करके अपनी वानी को विराम देता हूँ कि 2024 की 2024 की आमत का ये ऐलान ह है मोदी में होने को फिर से बेताव हिंदुस्तान है मोदी में होने को फिर बेताव हिंदुस्तान है है सहन साही में भी है सहन साही में भी साने फकीरी का कमाल मोदी जी के नाम पर सारा वतन कुर्बान है मोदी जी के नाम पर सारा वतन कुर्बान है रहेंगे मोदी जी तो ए एक-एक मकान चमकेगा रहेंगे मोदी जी तो एक-एक मकान चमकेगा हर एक फुनबा हर एक खांदान चमकेगा मिटा न पाएगी दुनिया की ये हस्ती कुछ इस तरह से अपना ये हिंदूस्तान चमकेगा कुछ अपना उच इस तरह से अपना ये हिंदूस्तान चमकेगा जै पूरे प्रदेश को एक्सप्रेस वेस से जोड़ देना उसी विजन का हिस्सा है सच तो ये है कि उत्तर प्रदेश के सरवांगीन विकास को गति देने के लिए उसे वन ट्रिलियन डॉलर्स की एकॉनमी बनाने के लिए योगी 2.0 का मुकाबला और किसी से नहीं बल्कि उनके पहले कारकाल यानि योगी 1.0 से ही है आपके